हाय दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel competitive Gurukul में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करने वाले ICAR Indian Agricultural Research Institute का TECHNICIAN का जो एग्ज़ाम हुआ है उसके EXPECTED CUT OFF को देखेंगे। क्या EXPECTED CUT OFF रहेगा और क्या सेफ स्कोर है, आपने आपने कितना अटेम्प्ट किया कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं, जो एग्ज़ाम आपका कंडक्ट हुआ है वो 28 फरवरी, 2 मार्च, 4 मार्च और 5 मार्च 5 मार्च को कंडक्ट हुआ है। अब हम देखेंगे एग्ज़ाम जो हुआ है प्रत्येक दिन तीन शिफ्ट में हुआ है। कितना? प्रत्येक दिन जो हुआ है आपके तीन शिफ्ट में हुआ है, ठीक है। और टोटल अगर बात किया जाए, देखिए three shift in every single day, total number of shifts का अगर बात करें तो four into three that is twelve shifts, बारह शिफ्ट में आपका क्या हुआ है, एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है। अब हम लोग बात करेंगे CUT OFF जो मैं बताने वाला हूँ किस हिसाब से बताने वाला हूँ। तो ये CUT OFF जो रहेगा किन किन बातों पर डिपेंड करेगा, सबसे पहले उसको देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी पर डिपेंड करेगा, category by which you belong means कौन से कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो और उस कैटेगरी में कितने नंबर ऑफ वैकेंसी है उस पर डिपेंड करेगा। मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर को भी हम लोग देखेंगे कितना था, total number of form fill up कितना हुआ है, इन सभी बातों को डिटेल्स में आगे डिस्कस करेंगे। Number of students appeared in the exam, कितने बच्चों ने एग्जाम को दिया है, लेवल ऑफ एग्जाम, एग्जाम का लेवल कैसा था, नॉर्मलाइजेशन का क्या इफेक्ट पड़ेगा, इसे भी हम लोग देखेंगे हार्ड शिफ्ट और ईजी शिफ्ट में, और प्रीवियस ईयर CUT OFF को भी हम लोग देखेंगे। उसके बाद हम लोग फाइनली CUT OFF को देखेंगे। तो ये सब टोटल एनालिसिस करने के बाद मैं CUT OFF बता रहा हूँ और बिल्कुल इतना ही CUT OFF जाएगा। चलिए तो सबसे पहले अगर बात कर लें तो वैकेंसी जो है, वैकेंसी आपकी जो है 641 पोस्ट है। कितना है? 641 पोस्ट है। अनरिजर्व कैटेगरी का 286, ओबीसी का 133, ईडब्ल्यूएस का 61 और एससी का कितना है 93 पोस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें तो देखिए क्या क्या है इसमें, मोर वैकेंसी, जितना ज़्यादा वैकेंसी रहेगा आपको पता है कि CUT OFF उतना कम जाएगा और जितनी कम वैकेंसी रहेगी उतनी हाई CUT OFF जाएगी। तो एक तरह से वाइस वर्सा होता है ये भी, ठीक है। तो ये तो बात हुआ ही, ये एक ये एक मैटर ऑफ कंसर्न हुआ, ठीक है। कैटेगरी की अगर बात करें, the category by which you belongs and the number of vacancy in that category, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। अगर अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो थोड़ा CUT OFF आपका हाई रहेगा as compare to OBC, SC ST और ईडब्ल्यूएस, उसी प्रकार सबका आपका रहेगा, ठीक है। और उस कैटेगरी में कितने आपके वैकेंसी है उस पर भी डिपेंड करेगा। देखिए आप नोटिफिकेशन जो आया था उसमें मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर दिया गया था कि अनरिजर्व कैटेगरी में 40% तो मिनिमम इतना लाना ही पड़ेगा, S C, O B C, N C L, E W S को 30% लाना पड़ेगा और एस टी 25% इतना लाना मिनिमम रिक्वायर्ड है। अगर इससे कम लाइएगा तो पहले ही आपको बाहर कर दिया जाएगा, CUT OFF तो हाई जाएगा लेकिन इतना मिनिमम रिक्वायरमेंट है, इससे कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट चलिए बात करते हैं कि टोटल नंबर ऑफ फॉर्म कितना फिलअप हुआ। Total number of form fill up का अगर बात करें तो अराउंड 18 टू 20 लाख फॉर्म क्या हुए, फिलअप हुए हैं। कितने? 18 से 20 लाख फॉर्म को फिलअप किया गया है। और कितने बच्चे अपीयर हुए हैं तो अराउंड 10 लाख, 10 लाख बच्चे क्या हुए हैं एग्जाम में अपीयर हुए हैं। 10 से 12 लाख बच्चे जो हैं एग्जाम में क्या हुए हैं, अपीयर हुए हैं, ठीक है।
नेक्स्ट अगर बात करें, देखिए लेवल ऑफ एग्जाम का बात करें तो देखिए देयर आर 12 शिफ्ट्स। जैसा कि आपको पता है कि 12 शिफ्ट में एग्जाम हुआ है, 4 दिन में कंडक्ट हुआ है। In many of the shift questions are easy to moderate. बहुत सारे शिफ्ट में क्या था ना, क्वेश्चन जो पूछा गया ईजी टू मॉडरेट क्वेश्चंस पूछा गया और बहुत सारे शिफ्ट में मॉडरेट टू हार्ड आया है। अगर हम टोटल कैलकुलेट करें, एवरेज देखें तो क्वेश्चंस के लेवल को हम लोग मॉडरेट मानते हैं, ठीक है। क्या मानते हैं? मॉडरेट लेके चलते हैं। तो नॉर्मलाइजेशन की अगर बात करें तो देखिए जैसे कि बात करें कि अगर हार्ड शिफ्ट आपका था तो आपका जो होगा मार्क्स जो है ईजी शिफ्ट के मुताबिक आपका ज़्यादा मार्क्स इंक्रीज करेगा नॉर्मलाइजेशन में एज़ कंपेयर टू क्या ईजी शिफ्ट। अगर ईजी शिफ्ट है तो आपका कम मार्क्स इंक्रीज करेगा। मान लीजिए हार्ड शिफ्ट में हो सकता है कि 8 से 10 नंबर मे भी उससे भी ज़्यादा हो सके और ईजी शिफ्ट में 2 से 5 नंबर, ठीक है, इतना इंक्रीज कर सकता है। चलिए नेक्स्ट अगर बात करें तो देखिए प्रीवियस ईयर कट ऑफ को देखते हैं जो 2016 में आपका एग्जाम हुआ था उसका अगर कट ऑफ देखें तो जनरल का 53 गया था, ओबीसी का 50 गया था, एससी का 45 और एसटी का 42 गया था। अब चलिए इन सभी बातों को जितना चीज़ मैंने बताया है उन सभी पॉइंट को मैंने रिसर्च किया और साथ ही साथ एनालिसिस भी देखा है, स्टूडेंट लोग का जो सर्वे हुआ था उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ कि कट ऑफ कितना जाने का अनुमान है। अगर इतना के बीच में आपके आ रहे हैं नॉर्मलाइजेशन के बाद और आपके प्लस माइनस आपके 2 लेके चलिएगा, ठीक है ना, 2 लेके चलिएगा तो माइनस है तो don't not to worry, plus two लेके चलिएगा, ठीक है। तो कट ऑफ जो 2022 का रहने वाला है कितना रहेगा, अनरिजर्व कैटेगरी से अगर 76 से 78 के बीच में है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ओबीसी से अगर 74 से 76 बीच है तो आप सेफ हैं। ईडब्ल्यूएस से अगर बात करें 70 से 72 है तो भी आप सेफ हैं। एससी का 68 से 71 और एसटी का एसटी का 67 से 70, ठीक है। तो फ्रेंड्स नॉर्मलाइजेशन के बाद आपका नंबर इंक्रीज करेगा, इस बातों को ध्यान रखिएगा। अगर इससे इससे कम नंबर आपके आ रहे हैं, ठीक है, अगर आपका हार्ड शिफ्ट था तो नंबर हो सकता है आपके 7 से 8 इंक्रीज कर जाएं, ठीक है, इसे भी सोच के चलिएगा। देखिए वैसे जो भी एग्जाम देते हैं अगर आप क्वेश्चंस नहीं बनाते तो आपको अपना शिफ्ट हार्ड ही लगता है और दूसरे का ईजी लगता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। आपको एवरेज तौर पे देखना पड़ता है कि मैक्सिमम लोग लोग क्या कह रहे हैं उस शिफ्ट को, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग निकाला जाता है कि आपका शिफ्ट जो था हार्ड था क्या ईजी था, ठीक है। तो ये आपका कट ऑफ रहने का अनुमान है। अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं, ये सिर्फ अभी 5 नंबर कम भी है तो नॉर्मलाइजेशन के बाद आपके बढ़ जाएंगे, तो भी आपका सिलेक्शन होने का चांसेस 100% है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। हमसे जुड़े रहने के लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर ज़रूर करिए। और हाँ, मैथ्स के हमने कोर्स स्टार्ट किए हैं 500 में 500 जो भी बेसिक्स मैथ्स पढ़ना चाहते हैं आपका एक कोर्स स्टार्ट हुआ है बेसिक टू हीरो का, ठीक है। तो 500 में आपके 2 मंथ के कोर्स हैं। मैथ्स आपको बेसिक से हीरो तक का पढ़ाया जाएगा, मतलब एकदम बेसिक से लेके आपको जिनको ज़ीरो लेवल तक आता है मैथ्स वो भी अगर पढ़ना चाहते हैं तो वो पढ़ सकते हैं हमारे साथ। 500 रुपये में सिर्फ है, चार्जेस है।
दो मंथ्स के लिए अगर आपको पढ़ना है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। टोटल बेसिक से आपके हीरो लेवल तक पढ़ाया जाएगा। तो चलिए, धन्यवाद।